हेलो दोस्तों, देखिए आज मैं आपको अपने थंबनेल में देख ही लिया, वैसे स्टिल उन स्टॉक से रिलेटेड बातें करने वाला हूँ जहाँ पर म्यूचुअल फंड ने जहाँ पर म्यूचुअल फंड ने हिस्सेदारी अपनी बढ़ाई है। ओके, जहाँ पर म्यूचुअल फंड ने खरीदते, तो आपको पता है, देखिए शेयर मूव कब करता है, शेयर भागता कैसे है, इस तरीके से शेयर भागता कब है। तो शेयर के भागने के पीछे की और गिरावट के पीछे की वजह सिंपल ये है, खरीदारी और बेचना, डिमांड और सप्लाई। ओके, यहाँ पर सप्लाई थी, यहाँ पर बेचने वाले ज्यादा थे, तो यहाँ पर शेयर को नीचे आना पड़ा। बट जैसे ही यहाँ पर डिमांड आई तो यहाँ पर ये शेयर धीरे धीरे करके ओके ढाई ढाई सौ रुपये से टू थर्टी थ्री रुपीज से यहाँ पर शेयर लगभग लगभग चार सौ रुपये तक पहुंच गया। तो ये क्या होता है, ये डिमांड और सप्लाई के ऊपर गेम है, एज वेल एज तेजी, इस तरीके की तेजी देखिए एक साथ यहाँ पर तेजी आ गई। वो तेजी कब आती है? वो तेजी आती है जब यहाँ पर म्यूचुअल फंड यहाँ पर खरीदारी करते हैं। कैसे पता करना है पहले कि यहाँ पर म्यूचुअल फंड ने खरीदारी कर ली है या एफ आईज ने खरीदारी कर ली है, एच एन आईज ने खरीदारी कर ली है या किसी बड़े प्लेयर ने यहाँ पर खरीदारी करी है, उसके लिए आपको क्लास ज्वाइन करनी पड़ेगी। उससे रिलेटेड भी हम बातें करते हैं। बट अभी मैं जो मेरा कंसेप्ट है वो है कि म्यूचुअल फंड ने कुछ शेयरों में हिस्सेदारी बढ़ाई है, उन पर्टिकुलर शेयर के नाम यहाँ पर इस पर्टिकुलर वीडियो में हम यहाँ पर देखेंगे। ओके, और जानेंगे क्या हमें उन शेयरों में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो म्यूचुअल फंड जब तक खरीदारी नहीं करेंगे, जब तक देखिए म्यूचुअल फंड का काम क्या है, आप लोग पैसा देते हो पाँच सौ रुपये, हजार रुपये, ओके, ये आप एस I Ps करते हुए नजर आते हो। ओके, तो ये क्या करते हैं, बढ़िया बड़ी बड़ी कंपनी या पी एफ कंपनीज ये क्या करती हुई नजर आती है, ये अब आपसे पैसा लेती है, ओके, और पैसा लेने के बाद एक पर्टिकुलर कंपनी में इन्वेस्ट करती है। लॉन्ग टर्म का इनका इन्वेस्टमेंट पीरियड रहता है कि वहां पर इन्वेस्ट किया और पैसे बढ़ते हुए नजर आए। तो ऐसी जब ये पैसा ले कहीं करते हैं तो इनकी स्टडी थोड़ी फार होती है, जहां हम सोचना शुरू करते हैं यहाँ पर ये खत्म कर, एक तरीके से सोच सकते हो खत्म करते हैं। हम थोड़ा फैक्ट्स और टेक्निकल पे बात करते हैं, ये लॉन्ग टर्म के बारे में सोचते हैं कि दस साल बाद क्या होगा, पांच साल बाद क्या हो, क्या होगा, तो उसके हिसाब से ये पैसा डालते हैं। और जैसे ही पैसा डालते हैं तो एक किसी भी जिन भी उन शेयरों में क्या होती है, लगातार एक तेजी होती हुई नजर आती है, और जैसे ही वो पैसा निकालने लग जाते हैं एक गिरावट होती हुई नजर आती है। ये सबको पता है, ये सिंपल सी बात है, ये लॉजिक है। अब क्या, अब क्या हम उन शेयरों में पैसा लगाना चाहिए, तो उन्हीं शेयरों से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। क्या हम उन शेयरों, वो को शेयर कौन कौन से हैं, क्या हम उन शेयरों को खरीद सकते हैं, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। म्यूचुअल फंड ने कौन से यहाँ पर शेयर में खरीदारी करी है, DIIs ने किस शेयरों में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है, उससे रिलेटेड बातें करेंगे और उनका फ्यूचर क्या हो सकता है उससे रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा ताकि इस तरीके के वीडियोस आपको डेली बेसिस पे मिलते रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है और आपको भी खुद चेक करना है। एज वेल एज आपको पता है कि जैसे मैं अभी बात कर रहा था कि म्यूचुअल फंड ने बाइंग करी, DIIs ने बाइंग करी, एफआईज ने बाइंग करी, बड़े लोगों ने बाइंग करी, उसके बारे में कैसे पता चलता है। ओके, अब आप कहोगे कि हम जाएंगे स्क्रीनर पे इन्वेस्टमेंट में देखेंगे या कोई बल्क डील हो रही होगी उसमें जाके देखेंगे कि यहाँ पर कब खरीदारी करी है कब बेचा है, तो वो यहाँ पर अपडेट होने में टाइम लगेगा, बट चार्ट पे वो चीजें दिखाई देती है। उसके लिए क्या करना है, उसके लिए करना है ये कोर्स। इस कोर्स में basics to advance technical research, fundamental, risk management, कहाँ पर इन्वेस्ट करना है, कब बेचना है, कब खरीदना है, एफ आईज कहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं, DIIS कहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं। ओके, बस आपको चार्ट देखोगे और उस चार्ट को देख के आपको यहाँ पर क्या पता हो जाएगी वो आपको पता चलता हुआ नजर आएगा। तो आप क्या कर सकते हो, आप हमारे इस कोर्स में ज्वाइन कर सकते हो। 17,500 में सबसे सस्ता सिखाया जा रहा है और वो भी सारी चीजें basics to advance stock market में आपको जब यहाँ पर इस कोर्स करके निकलोगे तो किसी भी मार्केट में दुनिया की जाके काम कर सकोगे और पैसा बना सकोगे। Double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबरों पे कांटेक्ट करके आप इन कोर्स से रिलेटेड यहाँ पर डिटेल्स ले सकते हैं और हमारे, हमारा इस जर्नी जो हम कह रहे हैं कि यहाँ पर अच्छा खासा पैसा बनाएंगे उसमें यहाँ पर साथ दे सकते हैं। एज वेल एज आपको पता है हमारा WhatsApp group है, one thousand rupees per month, एक हज़ार रुपये दे के आप ग्रुप का हिस्सा बन सकते हैं और अच्छा खासा पैसा यहाँ पर से कमा सकते हैं। तो इन नंबरों पे कांटेक्ट करके ग्रुप में भी आप क्या बन सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हो। और जिनका पोर्टफोलियो बड़ा है, ती, 3 लाख, 4 लाख, 5 लाख, 10 लाख, 50 लाख, 1 करोड़, वो यहाँ पर हमसे कांटेक्ट करें और इन नंबरों पे कांटेक्ट करने के हम आपको बताएंगे कि कहाँ पर इन्वेस्ट करके आप अच्छा पैसा कमा सकते हो, मार्केट को बीट कर सकते हो, म्यूचुअल फंड को बीट कर सकते हो, बड़े-बड़े लोगों को बीट कर सकते हो। उस कोर्स को कर, जो ये कोर्स है वो तो है ही है, इसी के बेसिस पे हम यहाँ पर STOCKS भी खरीदते हैं और बेचते रहते हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो हम बात कर रहे हैं क्या यहाँ पर उन STOCKS की जहां पर mutual fund F I D I Is ने यहाँ पर इन्वेस्ट किया है। कल एक वीडियो आएगी जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि एफ I Is ने कहाँ इन्वेस्ट किया, क्योंकि उन्होंने भी तो इन्वेस्ट किया होगा। तो म्यूचुअल फंड की बात करते हैं। सबसे पहले जिस STOCKS की बात कर रहा हूँ, ओके, उसका नाम क्या है, उसका नाम है सफायर फूड्स। क्या नाम है? Sapphire foods. तो सफायर, सफायर फूड्स आपको पता ही है क्या करता है वो नजर आता है, यम ब्रांड है इनके, ओके, टाको और पिज्जा हट से रिलेटेड यहाँ पर कंपनी काम करती है, नजर आ रही है। तो यहाँ देखिए DIIs ने यहाँ पर लगातार हिस्सेदारी 8 से 10, 10 से 12, 12 से 16, 16 से 25, और अभी ये अपडेट नहीं हुआ है। जैसे ये अपडेट हो जाएगा तो आपको पता चलेगी कि यहाँ पर भी, यहाँ पर भी खरीदारी हुई है। तो यहाँ पर प्रमोटर्स थोड़े बहुत हिस्सेदारी बेच रहे हैं, बट जो बड़े-बड़े प्लेयर्स हैं, जो एफ आई, जो डी I Is हैं, जो म्यूचुअल फंड है, वो यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं, जो कि आप यहाँ पर देख भी सकते हैं। As well as F I Is भी यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव सिग्नल माना जाता है, इस चीज को याद रखिए। कुछ लोग हैं जिन जो वहां से निकलते हुए नजर आ रहे हैं, तो DIIs यहाँ पर बेच रहे हैं। तो क्या नाम है इस कंपनी का? इसका नाम है सफायर फूड्स। क्या इससे लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर चार्ट देख के बात करेंगे। कभी इन सभी स्टॉक से रिलेटेड दोबारा एक वीडियो बनाएंगे, ओके, और तब हम यहाँ पर बात करेंगे फंडामेंटल और सब चीज की। अभी सिंपली हम केवल चार्ट को देख के यहाँ पर एनालाइज करते हैं। यहाँ पर देखेंगे एक साइड बेस ही यहाँ पर ये स्टॉक रहा है। आप देखोगे तो एक साइड बेस यहाँ पर स्टॉक रहा है, ओके, कोई अच्छी ऐसी कोई तेजी नहीं हुई है और ऐसी कोई गिरावट भी यहाँ पर अभी तक होती हुई नजर नहीं आई है। बट अभी हम देखें तो ये जो ट्रेंड है थोड़ा सा यहाँ पर से अगर देखते हैं तो डाउन ट्रेंड बना हुआ है। तो अभी क्या है, रिजल्ट सीजन है, तो शायद एक छोटी सी जंप आ सकती है, बट उस जंप को देख के हमें बहकना नहीं है, हमें फिसलना नहीं है। हमें क्या करना है, हमें थोड़ा सा वेट करना है और वेट करके ओके जब ये चीजें यहाँ से निकलेगी, जब ये शेयर यहाँ पर से निकलेगा, कहाँ से निकलेगा, तो यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर लेवल है, ओके ये वाला लेवल, मैं एक लेवल आपको बताता हूँ, इस लेवल से जब ऊपर रह, रहेगा दो सौ ढाई सौ रुपये जरूर थोड़ा आपको महँगा मिलेगा, बट जब आप यहाँ से लेंगे ना शेयर को तो यहाँ पर से एक तेज रिकवरी होगी, ज़्यादा पैसा बनेगा, बट कम टाइम में बनेगा, जहाँ पर आप टाइम का यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर अभी क्या है, गिर रहा है, गिरने दो जितना गिर रहा है। अभी अगर और ज़्यादा गिरता है तो अलग लेवल निकलेंगे। 950 का नीचे का लेवल है, अगर ये 950 का लेवल भी अगर इसने तोड़ दिया तो याद रखिएगा शेयर और नीचे आ सकता है। तो एक रेंज में, इस रेंज में या तो ऊपर की तरफ निकले या नीचे की तरफ, उसके बेस पे हम यहाँ पर बातें करेंगे। तो अभी आपको केवल ये रेंज ध्यान रखनी है। दूसरे STOCKS की बात करूं तो दूसरा STOCKS है रेट गेन। रेट गेन से रिलेटेड मैंने अभी वीडियो बनाई है, आई बटन पर लिंक दे दूंगा, लास्ट में जाके देख लीजिएगा, तो आपको यहाँ पर चीजें समझ में आ जाएगी। बेहतरीन फंडामेंटल, बेहतरीन सब चीज है, उसमें ही मैंने आपको बताया कि शेयर को खरीदने का टाइम एक्चुअली आ गया, बट अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करके ही यहाँ पर चीजें आपको क्या करना है देखना है। तो यहाँ पर आप देखोगे एक तेजी यहाँ पर होती हुई नजर आ रही है, तो यहाँ पर छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के काम कर सकते हो। तो रेट गेन हो गया। दूसरा अगर मैं बात करूं तो दूसरा है V R L logistics. V R L logistics की बात करें तो यहाँ पर भी आप देखेंगे तो DIIs ने हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ाई है। तो क्या हमें ये शेयर को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए? तो अभी फिलहाल के लिए मुझे लगता है कि थोड़ा सा इस पर्टिकुलर SHARE में रुकना चाहिए on the basis of fundamental, but technical क्या बता रहे हैं, टेक्निकल इसके काफी स्ट्रॉन्ग यहाँ पर नजर आ रहे हैं। यहाँ पर इस शेयर को क्या अभी खरीदे, इस शेयर को एक निकल जाने दीजिए इसका एक लेवल, जब ये उस लेवल से क्रॉस कर दे, उस लेवल को यहाँ पर निकाले, तब जाके यहाँ पर शेयर को खरीदने के बारे में सोचिएगा। ये एक लेवल है सात सौ रुपये का, ओके, जो कि मुझे लगता है कि टच करेगा। अभी अगर आप लेना चाहते हो तो ले लीजिए, एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगाइए लगभग पंद्रह बीस रुपए का, और यहाँ पर लॉन्ग कर लीजिए सात सौ रुपये तक के लेवल के लिए। और सात सौ रुपये का लेवल निकालेगा जब ये, तो एक तेजी होती हुई नजर आएगी जो इस शेयर को दोबारा एक ऊपर के लेवल और ऊपर का यहाँ पर अच्छा खासा पैसा बने। जो किस पैसे की बात कर रहा हूँ, ऐसा कि आपने लिया और तीन महीने में पैसा पचास परसेंट, साठ परसेंट, सौ परसेंट इस तरीके से। तो इस शेयर की तरफ ध्यान देना है। इसके अलावा G M Fowler, G M Fowler एक फ्रॉड कंपनी है, ठीक है, टू बी वेरी फ्रैंक जो मैं कह रहा हूँ, ठीक है, बट स्टिल ये फेवरेट रहा है किसका, म्यूचुअल फंड्स और इन सब चीज का। किस लिए रहा है, क्योंकि बिजनेस मॉडल काफी अच्छा है, बट इसके जो प्रमोटर्स है वो यहाँ पर ट्रस्टवर्ती नहीं है, पहले ही बता दे रहा हूँ, ट्रस्टवर्ती नहीं है इसके जो प्रमोटर है, ओके। और इसी वजह से यहाँ पर आप देखोगे कि बार बार जब ये शेयर ऊपर जाता है, ठीक है, ऊपर यहाँ पर ऊपर जाता है, यहाँ पर कुछ ना कुछ नेगेटिविटी आती है और गैप डाउन होता है और चीजें नीचे आती है, दोबारा गैप डाउन होता है और चीजें नीचे आती है। तो यहाँ पर मुझे नहीं लगता एक रेंज में यहाँ पर चीजें चल रही है। फिर भी अगर आपको पसंद है तो आप यहाँ पर देख सकते हो, एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगाना है यहाँ पर लगभग पचास साठ रुपए का, चौदह सौ रुपए के आसपास का, और जैसी चीजें ऊपर जाएगी तो ऊपर आपको भागेगी। बाकी यहाँ पर जब इस रेंज से निकलेगा तो एक तेजी हो सकती है, बट मैं आउट हूँ जी, ऐसे फ्रॉड कंपनी के पे इन्वेस्ट नहीं करना, दूसरी जगह है वहां पर हम इन्वेस्ट करके पैसे बना लेंगे।
जेएम फोल्डर मैं नहीं जाऊंगा, तो यहाँ पर आप देखिए, देख लीजिएगा। करूर वैश्य बैंक, करूर वैश्य बैंक की आप बात करें तो यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर DIIS पैसा बढ़ा रहा है, अच्छा खासा यहाँ पर नजर आता है करूर वैश्य बैंक। और ये जितने भी छोटे छोटे STOCKS हैं जिन्होंने अभी तक परफॉर्म नहीं किया या थोड़ा बहुत परफॉर्म किया है, तो ये शेयर यहाँ पर अच्छा खासा परफॉर्म कर सकते हैं। एक साइड बेस रेंज में चल रहा है, अप ट्रेंड में है, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। टारगेट की बता बात करूँ तो यहाँ पर लगभग लगभग तीस पैंतीस परसेंट के यहाँ पर रिटर्न आपके इजीली बनते हुए नजर आ सकते हैं। आज के दिन थोड़ी सी गिरावट हुई है, बट आप क्या कर सकते हैं, अगर थोड़ा सा चीजें नीचे आती है, ओके, ये एक रेंज है, अगर इसे तोड़ के नीचे निकल जाती है तो बेच, यहाँ पर बेच दीजिएगा, तो खरीदना ही नहीं है। और यहाँ पर कुछ ऐसी कैंडल बनती है, कुछ खरीदारी होती है, तो यहाँ पर इस रेंज की तरफ ध्यान दीजिए, 105 106 रुपए की इसे निकलेगा तो एक शार्प तेजी होगी और एक यहाँ पर ये शेयर आपको 140 रुपए तक तो यहाँ पर जाता हुआ नजर आएगा। करूर वैश्य बैंक ये हो गया। इसके अलावा हम बात करेंगे वोल्ट एम्प की। वोल्ट एम्प ट्रांस, ट्रांसफॉर्म बेहतरीन शेयर है, ओके। इसके फंडामेंटल मैंने बहुत टाइम पहले अपने ग्रुप में भी ये शेयर दिया था, ओके। तो वोल्ट एम्प एक शेयर यहाँ पर नजर आता है और इसमें एक तेजी भी हुई है, यहाँ पर फिलहाल थोड़ा सा गिरावट होने के बाद एक तेजी होती हुई नजर आ रही है। इस शेयर की तरफ आप क्या कर सकते हैं, ध्यान दे सकते हो। तो यहाँ पर अगर मैं एक स्टॉप लॉस दूंगा आपको तो एक स्टॉप लॉस रख लीजिए छोटा सा, ये वाला, ओके, छब्बीस सौ छिहत्तर मतलब नब्बे रुपए के लगभग नीचे है, यहाँ पर एक स्टॉप लॉस रखिए। और BUYING कब करनी है, BUYING करनी है इस लेवल से, निकल जान दीजिए अट्ठाईस सौ का लेवल, अट्ठाईस सौ का लेवल जैसे ही निकलेगा एक शार्प तेजी आएगी जो तीन हजार और शायद इसे सैंतीस सौ अड़तीस सौ रुपए तक यहाँ पर लेके जाए। तो वोल्ट टाइम की तरफ आपको क्या करना है, ध्यान देना है। बेहतरीन शेयर है, एक लंबा यहाँ पर आप देखेंगे एक कंसोलिडेशन चल रहा है, जैसे ही निकलेगा इस कंसोलिडेशन से यहाँ पर जब तीन हजार का लेवल निकालेगा तो यहाँ पर छत्तीस सौ का लेवल भी बहुत ईजिली आता हुआ दिखाई देगा। इसके अलावा पीबी फिनटेक, पीबी फिनटेक यहाँ पर अच्छा नजर आ रहा है on the basis of chart, fundamental मैंने देखे नहीं है। DIIS की बात करें, DIIS देखिए यहाँ पर नौ से चौदह पंद्रह परसेंट होते हुए नजर आए हैं। फंडामेंटल इतने अट्रैक्टिव नहीं है, नेगेटिव यहाँ पर नजर आते हैं, बट यहाँ पर आ, इन्होंने खरीदारी करी है तो इसलिए यहाँ पर आप देखेंगे तो एक यहाँ पर तेजी होती हुई नजर आई है और आज के दिन एक छोटी सी गिरावट होती हुई नजर आई है। अगर ये यहाँ पर सस्टेन करता है इस वाले लेवल को, पाँच सौ सत्तासी के लेवल को, तो शायद और उसके बाद जब ऊपर मुड़ता हुआ नजर आएगा तो एक तेजी होती हुई दिखाई दे सकती है जो इसे सात सौ और हजार रुपए तक की जर्नी, आठ सौ रुपए की जर्नी यहाँ पर दिखाई देती हुई नजर आ सकती है। बट अभी मैं यहाँ पर पॉजिटिव नहीं हूँ, मुझे लगता है कि यहाँ से गिर के ये दोबारा इतना आ सकता है। क्यों? क्योंकि इसके फंडामेंटल साथ में नहीं दे रहे। जब फंडामेंटल साथ में नहीं दे रहे तो ऐसी कंपनी के ऊपर भी विश्वास करना थोड़ा सा मुश्किल बनता हुआ नजर आता है। इसके अलावा हम बात करेंगे वीएसटी ट्रिलर की। ओके, वीएसटी टिलर, वीएसटी टिलर की अगर हम बात करें, यहाँ पर भी देखिए सोलह परसेंट से उन्नीस परसेंट यहाँ पर होते हुए नजर आए हैं। क्या इस शेयर को यहाँ पर लेना चाहिए?
हाँ, तो यहाँ पर देख लेते हैं, ये ट्रैक्टर से बनाने वाली कंपनी है। एक यहाँ पर आप देखो गिरावट होती ही नजर आई है। इसके फंडामेंटल्स की बात करें तो फंडामेंटल यहाँ पर ठीक ठाक नजर आते हैं, इतने खास भी नहीं है, बट और इसी वजह से शेयर यहाँ पर एक रेंज में घूमता हुआ नजर आ रहा है। कब लेना है इस शेयर को? इस शेयर को लेना है ये रेंज 2400-2500 की रेंज है, इसे निकल जाने दीजिए। जैसे ही निकलेगा एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के यहाँ पर काम करिएगा तो ऊपर जा सकता है। बट वीएसटी टिलर की तरफ थोड़ा सा आप ध्यान दे सकते हैं, क्योंकि बड़े लोग खरीद रहे हैं तो कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म की इनकी हो सकती है कि लॉन्ग टर्म में यहाँ पर ये शेयर यहाँ पर चलता हुआ नजर आए। जिंदल स्टेनलेस, इसकी तरफ ध्यान देना है। सास यहाँ पर शायद अभी तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि नीचे आ रहा है, यहाँ पर नीचे होती हुई नजर आई है, बट कुछ दिनों में शायद एक तेजी होती हुई नजर आई है, उसकी वजह से यहाँ पर आप देखोगे तो DIIs ने यहाँ पर खरीदारी करी है। ओके, तो यहाँ पर आपको जिंदल यहाँ, क्योंकि यहाँ पर देखिए अपडेट नहीं हुआ है, ये दिसंबर का ही, सॉरी मार्च का आ गया है। ठीक है, ठीक है, यहाँ पर DIIs ने यहाँ पर शायद BUYING नहीं करी है या कुछ दिनों में ही BUYING करी हुई नजर आती हुई दिखाई देगी। शायद एफ आईज ने BUYING करी है, इस वजह से यहाँ पर तेजी हुई है। तो आप स्टिल यहाँ पर जिंदल स्टेनलेस की तरफ आपको क्या करना है, ध्यान में देना है। इस शेयर ने देखिए एक अच्छी खासी तेजी यहाँ पर करी है, सौ रुपए से ये STOCKS, ओके, एक महीना एक साल भी नहीं हुआ, तीन सौ रुपये मतलब तीन सौ थ्री एक्स ये शेयर होता हुआ नजर आया। बट अभी ऑलरेडी बहुत बहुत भागा है, तो मैं इसे ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूंगा। अगर इस पर्टिकुलर लाइन से नीचे आ जाए, दो सौ सत्तर के नीचे आ जाए, तो यहाँ पर शेयर में को बेच के चलना है। और ऊपर जब तक ये तीन सौ सत्ताईस के ऊपर नहीं चलता तब तक यहाँ पर BUYING नहीं कर रही, इस रेंज में चल रहा है और पोल एंड फ्लैग का एक पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है, तो इसकी तरफ आप ध्यान दे सकते हैं। इसके अलावा हम बात करते हैं अलीटास बैक इंडिया, ओके, इस शेयर की तरफ ध्यान देना है। एफ आईज ने, DIIs ने यहाँ पर भी BUYING करी है, एफ आईज ने यहाँ पर बेचा है, तो इसकी तरफ ध्यान दीजिए। ओके, यहाँ पर इस शेयर को देख लेते हैं, Alintas back India B S C listed company है, ऑलरेडी यहाँ पर शेयर मल्टी बैगर बन चुका है और जब इतना ऑलरेडी भाग चुका होता है तो याद रखिए एक क्वेश्चन के साथ, एक स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पर काम करते हैं, अदरवाइज हो सकता है कि हम ऊपर के लेवल पे फंसे और वो लेवल हमें पाँच पाँच दस दस साल तक देखने को ना मिले। ओके, तो इसलिए कॉशियस रहना है। कब BUYING करनी है, यहाँ पर जब ये शेयर इस लेवल से निकल जाए, एक हजार बावन सौ का लेवल निकाल दे, तब यहाँ पर रखना है एक छोटे से स्टॉप लॉस के साथ, अदरवाइज दूर रहो इससे तो सही रहेगा, कोई परेशानी नहीं है। कैसे भी यहाँ पर इसके रिजल्ट हो या कैसा भी ये शेयर हो, इससे मैटर ही नहीं करता। तो यहाँ पर अच्छा नजर आता है, बट अभी दूर रहने की सलाह है। बट स्टिल उन्होंने खरीदारी करी है तो मैं आप उसके बेसिस पे बता रहा हूँ, मेरे बेसिस पे मैंने आपको बता दिया कि ऐसा कुछ नहीं है। DIIs यहाँ पर खरीदारी कर रहे हैं, ई एम आई ये शेयर अभी आया है इलेक्ट्रॉनिक स्मार्ट, ओके, तो इसलिए यहाँ पर इस शेयर में एक तेजी होती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर हम देखते हैं इलेक्ट्रॉनिक स्मार्ट, ये रहा।
ठीक है। तो यहाँ पर अभी डाउन ट्रेंड चालू है। मैं यहाँ पर अभी शेयर में BUYING की सलाह नहीं दूंगा। क्यों नहीं दूंगा? क्योंकि यहाँ पर गिरती हुई छुरी है, ये कभी भी यहाँ पर फट सकती है। अभी यहाँ पर BUYING का बनता नहीं है। इस शेयर को इस लेवल से निकल जाने दीजिए। ओके, इस लेवल से जैसे ही निकलेगा इकहत्तर रुपए का लेवल तभी और सस्टेन करेगा, कुछ एक्शन होगा, प्राइस का, वॉल्यूम का बिहेवियर होगा, प्राइस एक्शन जिसे हम कहते हैं, तब यहाँ पर देखेंगे। अदरवाइज अभी फिलहाल के लिए छोटी मोटी तेजी के लिए मैं यहाँ पर दूर रहने की ही सलाह दूंगा। यहाँ पर रिजल्ट देखेंगे, सब देखेंगे। कुछ इन्होंने शायद कुछ होता हुआ भी नजर आया, मैंने यहाँ पर पढ़ा था, कुछ उन्होंने बजाज इलेक्ट्रॉनिक्स के नाम से कुछ यहाँ पर स्टोर वगैरह ओपन किया है। एज वेल एज कंपनी के नंबर हम देखें तो अच्छे खासे आते हुए दिखाई दे रहे हैं, और बोरिंग कंपनी के ऊपर बहुत ज़्यादा इसकी तरफ भी ध्यान देना है, तो ये एक बाधा बन सकती है इनके प्रॉफिट में, तो थोड़ा सा दूर रखना है। तो BUYING सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है इस STOCKS में। म्यूचुअल फंड और DIIS जिसे हम कहते हैं, उन्होंने यहाँ पर BUYING करी है। और ये सारे के सारे STOCKS हैं। वीडियो अच्छी लगे लाइक COMMENT शेयर करना। यहाँ पर मैंने अपना पर्सनल व्यू भी आपको दिया है। इन नंबरों पे कांटेक्ट करके course as well as WhatsApp group में ऐड हो सकते हैं। So thank you so much, God bless.